नमस्कार, मैं हूँ मृत्युंजय कुमार झा और अगले आधे घंटे के दौरान आप हमसे Commodity market से जुड़ा हुआ कोई भी सवाल पूछ सकते हैं और जान सकते हैं कि आपके लिए बाजार में कमाई के मौके कहां पर हैं। हमारा टोल फ्री नंबर है one eight double zero one eight zero three five four five. साथ ही आप zero one two zero four two five eight two three seven पर भी अपना सवाल पूछ सकते हैं। और आज, आज आपके सवालों के जवाब देंगे अजय केडिया, केडिया कमोडिटी के एमडी हमारे साथ हैं और साथ ही हमारे साथ हेम सिक्योरिटीज की आस्था जैन है। आप दोनों का बहुत बहुत स्वागत है कार्यक्रम में। लेकिन शुरुआत करते हैं market के ताज़ा हाल से कि फिलहाल बाजार में किस तरह का एक्शन देखने को मिल रहा है शाम के कारोबार में, ये हम आपको बताने जा रहे हैं। और market की अगर बात करें तो इवनिंग market में गोल्ड और सिल्वर की कीमतों में उतार चढ़ाव का रुख है। सोने चांदी का बाजार उतार चढ़ाव के दौर से गुजर रहा है। गोल्ड में थोड़ी बहुत मजबूती है करीब चौंतीस रुपए की, लेकिन सिल्वर का भाव दबाव में आ चुका है। सत्ताईस हजार आठ सौ पिचासी के स्तर पर है MCX पर चांदी का भाव। और इसके अलावा अगर बात करें कुछ और काउंटर की तो वहां पर किस तरह का ट्रेड हो रहा है ये हम आपको बता रहे हैं। क्रूड की बात कर लेते हैं और क्रूड में आज के कारोबार के लिए फिलहाल करीब चालीस रुपए की नरमी है, उनतीस सौ आठ के स्तर पर है MCX पर कच्चे तेल का भाव, तो गिरावट के साथ यहाँ पर ट्रेड हो रहा है। नेचुरल गैस में करीब पौने दो रुपए की गिरावट है, 191 के नीचे है MCX पर एनजी, तो लाल निशान में यहाँ पर कारोबार होता हुआ दिख रहा है। कॉपर में करीब डेढ़ रुपए की मजबूती है, 385 के आसपास यहाँ पर कारोबार होता हुआ दिख रहा है। इन सब के अलावा अगर बात करें निकल की तो यहाँ पर करीब ढाई रुपए की मजबूती है और फाइव नाइन्टी फाइव के आसपास भाव यहाँ पर कारोबार करता हुआ दिख रहा है। तो ये आप देख रहे हैं market का ताज़ा हाल, किस तरह का एक्शन शाम के कारोबार में बाजार में दिख रहा है। जिंक में आ, करीब आधा फीसदी की मजबूती है, 182 के ऊपर है भाव और मामूली बढ़त के साथ यहाँ पर ट्रेड होता हुआ दिख रहा है जिंक में। और लेड का भाव थोड़ी सी मजबूती के साथ यहाँ पर कारोबार करता हुआ दिख रहा है, 149 के आसपास है आ, लेड यहाँ पर कारोबार कर रहा है। तो यह है ताज़ा हाल। आ, अब बात कर लेते हैं बम्पर कॉल की, जहां पर शाम के कारोबार में आपको आ, सबसे ज़्यादा मुनाफा मिलने वाला है। ये हम आपको बताने जा रहे हैं कि आज की पहली बम्पर कॉल क्या है। और आज अगर आप ट्रेड करना चाहते हैं तो आज की आ, पहली बम्पर कॉल जहां पर आपके लिए कमाई के बेहतर मौके होने वाले हैं, गोल्ड सत्ताईस नौ सौ पचास के भाव पर आप बिकवाली करिए, सत्ताईस हज़ार सात सौ पचास का टारगेट होगा और अट्ठाईस हज़ार एक सौ रुपये के स्तर पर आप स्टॉप लॉस लगाएं। दूसरी महत्वपूर्ण कॉल जहां पर आप कमाई कर सकते हैं, मुनाफा कमा सकते हैं, कच्चा तेल 2930 पर आप बेचें, 2860 का टारगेट होगा और 2970 के भाव पर आप स्टॉप लॉस के साथ ट्रेड करें। इन सब के अलावा तीसरी कॉल जहां पर आप कमाई कर सकते हैं, एल्यूमिनियम 122 के भाव पर आप Buy करें, 125 का टारगेट होगा, 120 के स्तर पर आप स्टॉप लॉस लगा सकते हैं। तो ये कुछ महत्वपूर्ण कॉल है जहां पर आप कमाई कर सकते हैं। market में ट्रेड करिए लेकिन स्टॉप लॉस जरूर लगाइए।
सबसे पहले बात करेंगे अजय केडिया चना वायदा की। कल से फ्यूचर प्लेटफॉर्म पर चना वायदा की वापसी हो रही है करीब एक साल के बाद। आ, क्या उम्मीद कर रहे हैं, कैसा ट्रेड रहने वाला है चना वायदा में?
गुड इवनिंग मृत्युंजय। हाँ, डेफिनेटली काफ़ी एक अच्छा संकेत मिला है जिस ढंग से सेबी ने प्रोएक्टिवली हमने देखा जब से पार्टिसिपेट हुआ है कुछ ना कुछ कमोडिटी के लिए नया आते जा रहा है। खास करके अगर चने की बात करें तो काफ़ी लिक्विड काउंटर था और हमने देखा टॉप थ्री वॉल्यूम ड्राइवर हम बोल सकते हैं एग्री में रहा है। तो मुझे लगता है वॉल्यूम पार्टिसिपेंट डेफिनेटली रहेगा, बट जिस ढंग से हमने पिछले एक साल में प्रोडक्शन और सप्लाई देखी है वो काफ़ी ज़्यादा है, तो डेफिनेटली मुझे लगता है कि प्राइजेस पे एक वीकनेस के साथ खुलनी चाहिए और पार्टिसिपेशन भी अच्छा रहना चाहिए।
ओके, ठीक है। आस्था जैन, आपका कमेंट क्या होगा इस खबर के ऊपर? क्या आपको भी लगता है कि वॉल्यूम में इजाफा देखने को मिलेगा चना वायदा लॉन्च होने के बाद?
जी बिल्कुल, जिस तरह से चना का पहले भी जो रिकॉर्ड रहा है वो यही है, काफ़ी अच्छा वॉल्यूम इस कमोडिटी में हमेशा से देखने को मिला है। पल्सेस की बात करें तो चना एक ऐसा पल्स है जो कि यहाँ पे लिस्टेड है और जिसमें काफ़ी अच्छा मूवमेंट ऑलरेडी रहा है। डेफिनेटली एक अच्छा वॉल्यूम हमें गोइंग फॉरवर्ड देखने को मिलेगा।
ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। आप बात करते हैं कि आज आपको बाजार में करना क्या चाहिए और आगे का आउटलुक कुछ कमोडिटीज का क्या होने वाला है, ये हम आपको बताएंगे। हमारे साथ कॉलर जुड़े हैं, सचिन है दिल्ली से। आ, चांदी पर इनका सवाल है, पूछिए सचिन।
सर मैंने चांदी बेच रखी है सैंतीस हज़ार में पाँच लॉट।
ओके, सैंतीस हजार के स्तर पर आपकी बिकवाली है, market नीचे है, आप मुनाफे में हैं। अजय केडिया, क्या इनको अभी रुकना चाहिए और गिरावट की संभावना आप देख रहे हैं चांदी में?
मुझे पिछले हफ्ते तक की बात करें तो हमने काफ़ी अच्छी गिरावट ऑलरेडी देख चुके हैं। पिछले दो सेशन से हमने देखा है market एक सीमित दायरे में ट्रेड कर रहा है। आज भी मुझे लगता है वीकनेस रहेगी प्राइजेस में, बट कोई बड़ा जंप या बड़ा फॉल नहीं लगा लग रहा है। तो टाइमिंग ये बने रही है, नीचे में छत्तीस छह सौ तक का टारगेट पे इनको बुक कर लेना चाहिए, जबकि एक स्टॉप लॉस थर्टी सेवन चार सौ का जरूर मेंटेन करके चलिए।
ओके, तो बिकवाली की सलाह है, छत्तीस छः सौ का टारगेट आपको देखने को मिलेगा, इस पर आप नज़र रखिए। और इन सब के अलावा Silver के अलावा गोल्ड के ऊपर आस्था जैन क्या भी होगा आपका? गोल्ड में क्या करना चाहिए आज के लिए?
आज की बात करें तो एक रेंज बाउंड ट्रेडिंग मोमेंटम हमें इस कमोडिटी में देखने को मिलेगा। थोड़ा बहुत क्योंकि आज ये तेज़ी है इसीलिए मैं तेज़ी करने की सलाह दूंगी, लेकिन शॉर्ट टर्म के लिहाज से अट्ठाईस हज़ार सौ के टारगेट के लिए।
जी ओके, ठीक है, इस पर आप नज़र रखिए। गोल्ड में यहाँ पर बाइंग की राय दी गई है आस्था की तरफ से। सत्ताईस सात सौ के स्तर पर अट्ठाईस हज़ार एक सौ रुपये का टारगेट होगा और सत्ताईस हज़ार चार सौ रुपये के स्तर पर आप स्टॉप लॉस लगा सकते हैं। लेकिन आज एग्री market में बड़ी हलचल देखने को मिली है और जीरा वायदा ने शानदार छलांग लगाई है और सात सौ रुपये से ज़्यादा की मजबूती के साथ जीरा का वायदा आज बंद हुआ है, ज़बरदस्त तेजी आई है। अजय केडिया, क्या ये मोमेंटम, ये रफ्तार market का आप कंटिन्यू देख रहे हैं?
डेफिनेटली मिथुन जी, अगर देखा जाए तो पिछले छः महीने में जो एग्री एग्री काउंटर में हमने देखा था तो वो स्पाइस काउंटर का ही रहा। खास कर जीरे की बात करें, डोमेस्टिक साइड हमने देखा था क्वालिटी इशू भी था और ये माल भी पुरानी था। उसके बाद हमने एक्सपोर्ट में काफ़ी अच्छी जंप आते देखी, वो भी एक पार्टिसिपेशन था। टाइमिंग मुझे लगता है कि ये रैली कंटिन्यू रह सकती है। आज जिस ढंग से रैली कंटिन्यू रही है, उन्नीस हज़ार के ऊपर मोमेंटम और ज़्यादा रैपिडली बढ़ा है, तो बीस हज़ार पाँच सौ से बीस हज़ार आठ सौ तक के भी लेवल जल्द देखने मिल सकते हैं।
जी ओके, लेकिन आज जीरे के साथ साथ हल्दी वायदा में भी एक्शन है, लेकिन एक्शन इसके अपोजिट है। जीरा वायदा में जोरदार तेजी तो हल्दी वायदा में आज तेज गिरावट आई है और चार परसेंट का निचला सर्किट टर्मरिक के वायदा में लगा है। लंबी और बड़ी तेजी के बाद टर्मरिक वायदा में इतनी बड़ी गिरावट आई है। आस्था जैन, क्या कमेंट होगा आपका टर्मरिक के ऊपर? क्या ये करेक्शन, ये गिरावट अभी आपको और बढ़ती हुई दिख रही है?
जी बिल्कुल, इसको मैं टेक्निकली देखना चाहूँगी। 7200 का काफ़ी इंपॉर्टेंट सपोर्ट है। अगर वो सपोर्ट ब्रेक होता है तो यहाँ पे जो ट्रेडर्स हैं वो एक मीडियम टर्म में शॉर्ट पोजीशन क्रिएट कर सकते हैं। गोइंग फॉरवर्ड 7100 से लेके 7050 तक के लेवल्स हमें इस कमोडिटी में देखने को मिल सकते हैं।
ठीक है, हमारे साथ कौशल हैं पश्चिम बंगाल से और कच्चे तेल के ऊपर इनका सवाल है, पूछिए कौशल।
हाँ मैंने two nine one ten one zero पर crude oil पाँच लॉट Buy किया था, ठीक है।
ओके
लेकिन स्टॉप लॉस मैंने कहाँ पर रखूँ,
ठीक है, ओके, क्रूड में अजय केडिया क्या स्ट्रेटजी होनी चाहिए आगे के लिए और स्टॉप लॉस कहाँ लगाना चाहिए?
यही सोच रहा है।
मुझे मुझे लगता है कि स्ट्रेटजी वीक साइड ही है। जिस ढंग से हमने सप्लाई काफ़ी एडुकेट देखी है, यूएस में इन्वेंट्री भी काफ़ी है, नो डाउट थोड़ा बहुत बाउंस ट्वेंटी नाइन हंड्रेड से लिया जरूर है। मुझे लगता है कि इनको लॉन्ग से एग्जिट करना चाहिए। यहाँ पे एक शॉर्ट बनाना चाहिए टू नाइन थ्री जीरो पे, स्टॉप लॉस साठ का रहेगा। प्राइजेस के पूरे चांसेस है कि अट्ठाईस सौ साठ तक का लेवल दिखा दे। अभी भी फंडामेंटल काफ़ी वीक है।
ओके, हाँ, हमारे साथ शनि हैं आगरा से, पूछिए शनि, आपको आवाज आ रही है? टीवी का वॉल्यूम कम करिए फिर सवाल पूछिए प्लीज,
हाँ सर आ रही है। मैं बोल रहा हूँ सर उनतीस हज़ार तीन सौ से मेरा गोल्ड सेल है।
पूछिए। ओके, उनतीस तीन सौ पर आपने गोल्ड सेल किया है। आ, क्या व्यू है अजय केडिया इनके लिए, क्या करना चाहिए इनको?
देखिए, जैसे भी अभी, अभी भी देखें हम तो 1230 के ऊपर इंटरनेशनल गोल्ड जा नहीं पा रहा, एक दायरा बन चुका है 1200 डॉलर से 1230 का, ये मेंटेन रहेगा। टाइमिंग डोमेस्टिक मार्केट पे अगर 28,100 के ऊपर गोल्ड नहीं जाता तो मुझे लगता है अट्ठाईस छः सौ, साढ़े छः सौ तक का लेवल देखने मिल सकता है। टाइमिंग का जो शॉर्ट पोजीशन उनको Hold कीजिए, अट्ठाईस हज़ार छः सौ पचास तक का लेवल मिलता है, वहाँ पे ये बुक करके निकल सकते हैं।
ओके ठीक है। आ, आस्था जैन, आपका कमेंट मेटल मार्केट के ऊपर क्या होगा और आज शाम के लिए यानी अगले छह घंटे के लिए आपको सबसे अट्रैक्टिव मेटल कौन सा दिख रहा है?
जिस तरह से कल थोड़ा सा डॉलर वीक हुआ था, पूरे मेटल पैक में हमने तेजी देखी थी। आज शाम की बात करें तो एल्यूमिनियम में मैं काफ़ी बुलिश हूँ। एल्यूमिनियम की बात करें 125 के टारगेट के लिए बाइंग की जा सकती है। वहीं कॉपर की बात करें तो तेज़ी इस काउंटर पे भी देखने को मिलेगी। 388 के टारगेट के लिए बाइंग की सलाह दूंगी।
ओके, 388 का टारगेट आपको यहाँ पर देखने को मिल सकता है और इसके लिए आप Buy करके चल सकते हैं, ये मानना है आस्था का कॉपर में, इस पर आप नज़र रखिए। आ, इसके अलावा अजय केडिया, आपकी राय मेटल मार्केट को लेकर क्या होगी? कॉपर के अलावा अगर बाकी मेटल में ट्रेड करना हो तो आपको सबसे ज़्यादा अट्रैक्टिव काउंटर कौन सा दिख रहा है?
मुझे मुझे लगता है सब फंडामेंटल थोड़े से अलग अलग है, खास करके अगर जिंक की बात करें, जिस ढंग से हमने शॉर्टेजेस की बात देखी थी तो 180 का लेवल जब तक मेंटेन रखा है प्राइजेस में पॉजिटिव मोमेंटम रहेगा जो 185, 186 का कॉशियसली ऊपर जा सकता है। वहीं एल्यूमिनियम में मैं काफ़ी ज़्यादा बुलिश हूँ, मुझे लगता है कि प्राइजेस करंट मार्केट से भी लिया जाए तो ऊपर में 126 तक का लेवल एल्यूमिनियम में देखने मिल सकता है।
ओके, हमारे साथ विवेक हैं हरियाणा से, पूछिए विवेक।
हेलो
जी पूछें।
सर, मैंने एक गवार गम ली हुई है पचासी सौ पचास रुपये पे और गवार सीड लिया हुआ है जी थ्री हंड्रेड सेवेंटी फाइव पे।
ओके, तो ग्वारसीड ग्वारगम का आप आउटलुक जानना चाहते हैं। अजय केडिया, काफ़ी वोलेटाइल काउंटर है ये दोनों, आज हालांकि गिरावट के साथ ये दोनों काउंटर बंद हुए हैं, लेकिन क्या आउटलुक आप देख रहे हैं ग्वारसीड और ग्वारगम का?
जी जी।
मुझे अगर देखा जाए गवार सीड और गवार जो भी नेगेटिव न्यूज़ आनी थी ऑलमोस्ट हम सब चीज़ को डिस्काउंट करके बैठे हुए हैं। ये हफ्ते में हमने वॉलेटिलिटी नो डाउट काफ़ी देखी है। टाइमिंग मुझे लगता है जिस ढंग से यूएस में डिस्काउंट कंटिन्यू बढ़ रहे कहीं ना कहीं प्राइजेस को सपोर्ट करेगा। मानसून डेफिनेटली अच्छा है, डिमांड इस वक्त नहीं आ रहा है तो ऑलरेडी ये डिस्काउंट्स हो चुकी है। गवार गम की बात करें तो मुझे लगता है जो दायरा रहेगा 6800 नीचे में 7200 ये दायरा रहेगा, जबकि गवार सीड में बत्तीस पचास से लेकर चौंतीस पचास ये दायरे में बिल्कुल अगले हफ्ता पंद्रह दिन में ट्रेड करेगा मार्केट।
ठीक है, हरीश हैं और इनका सवाल मस्टर्ड के ऊपर है, पूछिए हरीश।
सर मेरा सवाल मस्टर्ड और व्हीट पर है सर, आने वाले टाइम में इतना मंदा क्यों आ गया है सर ये?
ठीक है, सरसों और गेहूं का आउटलुक आप जानना चाहते हैं। आस्था जैन, क्या आउटलुक आप देख पा रही हैं दोनों काउंटर का? मस्टर्ड में हालांकि काफ़ी गिरावट आ चुकी है, क्या आप यहाँ पर प्राइस का मूवमेंट आगे देख रही हैं?
बेसिकली मस्टर्ड की बात करें तो इस बार जो प्रोडक्शन है काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, अराइवल्स काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, जिसकी वजह से गिरावट देखने को मिली है। अभी थोड़ी वीकनेस और इस काउंटर पे हमें देखने को मिल सकती है। इन्हें सलाह दूंगी अगर बाइंग करना चाहते हैं तो अभी थोड़ा सा रुक जाएं। अगर पैंतीस सौ पचास के आसपास ये कमोडिटी अवेलेबल होती है तो वहीं बाइंग करें। वीट की बात करें तो वीट में तेज़ी हमें देखने को मिली है, गोइंग फॉरवर्ड तेज़ी आगे जारी रहेगी। सत्रह सौ के टारगेट के लिए बाइंग की सलाह दूंगी।
ओके, हमारे साथ विकास हैं राजस्थान से, पूछिए विकास। आप सुन पा रहे हैं विकास?
जी सर, मैं सोयाबीन में तेजी कब तक देखने को मिल सकती है सर?
सोयाबीन के दाम कब तक बढ़ने वाले हैं अजय अजय केडिया?
मुझे सोयाबीन की बात करें तो प्रोडक्शन लाइन काफ़ी अच्छा था, प्राइसेस एमएसपी के नीचे भी गिर चुके थे, उसके बाद हमने एक स्टेबिलिटी आते हुए देखी है। टाइमिंग मुझे लगता है जो दायरा रहेगा 2950 नीचे में 3050, ओवरऑल मुझे लगता है 3000 के इर्द गिर्द घूमेगा, ऊपर में 3150 तक का लेवल मंथ एंड तक देखने मिल सकता है।
ओके, ठीक है, तो इस पर आप नजर रखिए। राकेश हैं लुधियाना से और नेचुरल गैस के ऊपर इनका सवाल है, पूछिए राकेश।
सर नेचुरल गैस मैं Buy करना चाहता हूँ आज इन्वेंट्री है कहाँ पर Buy कर की जा सकती है?
एनजी में किस लेवल पर Buy करना बेहतर रहेगा आस्था?
एनजी की बात करें तो अभी मुझे इसमें वीकनेस लगता है कि और आएगी। इसमें 190 के टारगेट के लिए सेलिंग की सलाह मैं यहाँ देना चाहूँगी। बाइंग के लिए अभी रुकें क्योंकि 200 का काफ़ी इंपॉर्टेंट रेसिस्टेंस है, जब तक वो ब्रेक नहीं होगा बाइंग इस कमोडिटी में नहीं बनेगी। हाल फिलहाल वेट करें एनजी में बाइंग करने के लिए।
ओके, तो आप कह रहे हैं कि यहाँ पे यहाँ पर वेट करना थोड़ा बेहतर रहेगा और 190 का टारगेट यहाँ पर दिया जा रहा है एनजी में, आ, तो यहाँ से मार्केट और नीचे जाने की संभावना दिख रही है, इस पर आप नज़र बनाकर चल सकते हैं। चलिए वक्त है एक ब्रेक का, लेकिन ब्रेक के बाद भी सवाल जवाब जारी है। अगर आपके पास भी सवाल है और आप जानना चाहते हैं कि Commodity market में आपको कहां पर मुनाफा मिलेगा तो आप कॉल करिए। हमारा टोल फ्री नंबर है one eight double zero one eight zero three five four five. साथ ही आप zero one two zero four two five eight two three seven पर भी अपना सवाल पूछ सकते हैं। सवाल जवाब जारी है। अगर आपके पास भी सवाल है और आप जानना चाहते हैं कि आपके लिए बाजार में कमाई के मौके कहां पर हैं, आगे की रणनीति आप बनाना चाहते हैं तो लगातार कॉल करिए। हमारे साथ दोनों एक्सपर्ट आपके सवालों के जवाब देने के लिए बने हुए हैं। नेक्स्ट कॉलर हमारे साथ जोगिंदर शर्मा हैं जम्मू से। पूछिए शर्मा जी।
सर नमस्कार।
नमस्कार, पूछिए।
सर मैं सबसे बेस्ट काउंटर जानना चाहता हूँ आज की डेट में जिसमें करंट लेवल से Buy या Sell किया जाए और अच्छे से अच्छा प्रॉफिट लिया जाए।
हाँ, ये अच्छा सवाल है आपका अजय केडिया। यानी ये जानना चाहते हैं कि आज के लिए सबसे बेटर ऑप्शन कहां पर है, यानी आपकी टॉपिक आज के कारोबार के लिए क्या होगी और वहां पर किस तरह का ट्रेड करना चाहिए।
मुझे मुझे लगता है कि crude oil काफ़ी अच्छा काउंटर रहेगा। कल के सेशन में हमने काफ़ी अच्छी गिरावट भी देखी। करंट मार्केट से 38 या 40 की रेंज पे भी अगर बेचा जाए तो नीचे मुझे लगता है अट्ठाईस सौ साठ सत्तर तक के लेवल उनको देखने मिल सकते हैं।
ओके, घनश्याम है एमपी से, पूछिए घनश्याम।
सर मेरा सवाल सोयाबीन पर है। मैं किसान हूँ, मध्य प्रदेश से बोल रहा हूँ। सर मेरे पास पाँच सौ बोरी सोयाबीन रखा है, मैं बेच दूँ या उसको अभी और रोकूँ?
हाँ अजय केडिया, बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल है इनका। ये किसान है, इनके पास 500 बोरी सोयाबीन का स्टॉक है और ये जानना चाहते हैं कि इनको अपना स्टॉक निकाल देना चाहिए या रोक कर रखना चाहिए, आगे कुछ कीमतों में तेजी दिख रही है। तो हाजिर बाजार के लिहाज से आप बताएँ कि आगे आपको सोयाबीन का प्राइस कहां पर जाता हुआ दिख रहा है।
नहीं, मुझे लगता है इनको पोजीशंस Hold करके चलना चाहिए, क्योंकि हाजिर में मुझे लगता है जैसे जैसे हम अगस्त सितंबर में पहुंचेंगे वहाँ पे फेस्टिवल डिमांड भी बढ़ेगी। नो डाउट इस बार क्रॉप साइज काफ़ी ज़्यादा है, बट एमएसपी के नीचे प्राइस घुट चुकी है, तो ये लेवल्स पे मैं सलाह नहीं दूंगा निकलना चाहिए इनको। एटलीस्ट अगर अगर एक से दो महीना का वेट करते हैं तो बत्तीस सौ बत्तीस सौ पचास तक का लेवल देखने मिल सकता है।
हम्म ओके, तो अगर एक मतलब इनका कहना यह है घनश्याम जी, अजय केडिया आपको ये कह रहे हैं कि अगर आप एक महीने तक Hold रख सकते हैं तो आपको बत्तीस सौ के ऊपर का भाव दिख सकता है, यानी यहाँ से करीब दो सौ रुपए की तेजी अजय केडिया के मुताबिक एक महीने में हाजिर बाजार में, यानी जो स्टॉक आपके पास रखा हुआ है उसके दाम दो सौ रुपए प्रति क्विंटल तक एक महीने में बढ़ सकते हैं। तो इस पर आप नजर रखिए। और साथ ही आ, आ, आपका आउटलुक अजय केडिया सोया तेल और सीपीओ के ऊपर क्या होगा?
दोनों काउंटर में देखा जाए तो हमने फर्स्ट क्वार्टर में काफ़ी अच्छी तेज़ी देखी, फेस्टिवल डिमांड काफ़ी था, बट अभी जो मेन मुझे न्यूज़ लग रही है वो इंपोर्ट ड्यूटी के ऊपर है, उसकी वजह से प्राइस में इनिशियली थोड़े जंप जरूर आए थे, बट मुझे लगता है काउंटर एक बार टाइट रेंज में ही चलेगा। खास करके अगर सीपीओ की बात, सोया ऑयल की बात करें तो आज हमने जरूर गिरावट देखी, बट नीचे में 635 तक का लेवल दिखा सकता है।
जी
वहीं सीपीओ भी 480 से लेकर 490 के दायरे में ट्रेड करेगा।
ओके, अगले कॉलर हमारे साथ भूपेंद्र हैं पंजाब से, पूछिए भूपेंद्र।
सर जी नमस्कार जी।
नमस्कार, पूछिए।
सर जी मैंने ना निकल Buy की हुई है 610 पर और एल्यूमिनियम लेड Buy की हुई है 149 पर। सर जब से मैं निकल Buy किया 610 पर निकल ही टूट रहा है बेस मेटल में, बाकी सब बढ़ चुका है। ये क्या कारण निकल का बढ़ रहा है?
ओके, 610 के स्तर पर आपने निकल में Buy किया है, क्या व्यू है आपका आस्था, क्या करना चाहिए ये जानना चाहते हैं कि क्यों दाम दाम इसके गिर रहे हैं।
बेसिकली कि निकल की हम बात करें तो यही एक मेटल है जो पूरे कमोडिटी पैक में और मेटल पैक में इसमें एक डाउन साइड देखने को हमें इसमें मिल रहा है। गोइंग फॉरवर्ड अभी भी ऐसा लगता है डिमांड इस काउंटर पे अभी भी इतनी स्ट्रांग नहीं बन रही है, लेकिन इन्होंने 610 की बाइंग की है, आज तेजी में है, तो मैं इन्हें सलाह दूंगी थोड़ा Hold करें, एक स्टॉप लॉस जरूर अपनी पोजीशन पे रखें, 580 के स्टॉप लॉस के साथ ही अपनी पोजीशन को Hold करें। गोइंग फॉरवर्ड इनको इनका टारगेट देखने को मिलेगा।
अंकुर हैं पंजाब से, पूछिए अंकुर।
सर शुगर पे हमें पूछना था जी शुगर की बाय करेंगे Sell करें?
हाँ, चीनी वायदा में फिलहाल किस तरह का ट्रेड आप रिकमेंड करेंगे अजय, क्योंकि अभी हाल में खबर आई है कि इंपोर्ट ड्यूटी रॉ शुगर और रिफाइंड शुगर पर 10 परसेंट बढ़ाई गई है, उसके बाद भी कोई बड़ी तेजी यहाँ पर चीनी में हमने नहीं देखी है, क्या करना चाहिए?
मैंने मुझे लगता है काउंटर काफ़ी बेरिश है। जिस ढंग से हमने ये साल के जो प्रोडक्शन एस्टिमेट देखे हैं वो काफ़ी ज़्यादा है, उसकी वजह से प्राइजेस में गिरावट का रुख बना हुआ है। पिछले साल महाराष्ट्र में डेफिसिट थी, इसकी वजह से प्राइजेस को हमने चार हज़ार का लेवल छूते हुए देखा था। बट इस बार मुझे लगता है महाराष्ट्र और हम यूपी बेल्ट देखें तो काफ़ी अच्छे प्रोडक्शन लाइनअप है। इस और डिस्पाइट गवर्नमेंट ने जो स्टेप लिया है ये भी संभल नहीं पा रहा प्राइस को। डेट मीन्स इस बार डोमेस्टिक प्रोडक्शन काफ़ी अच्छा रहेगा। तो टाइमिंग लेने से बचे, नीचे में मुझे लगता है पैंतीस सौ पचास तक का लेवल शुगर में देखने मिल सकता है।
ओके, नेक्स्ट कॉलर हमारे साथ राजकुमार हैं हरिद्वार से, पूछिए राजकुमार।
जी, मैं राजकुमार चावला खंडवा से बोल रहा हूँ।
जी जी पूछें।
मैंने क्रूड बाय किया है अभी अट्ठाईस बीस में।
ओके।
और सर मेरे को ए, ए, एक बात समझ में नहीं आती है कि केडिया कमोडिटी और हे, हेम वाले जो है ये अलग अलग हमको जो है बताते हैं। एक बोलता सेल करो, एक बोलते हैं बाय करो, तो उसमें हम कंफ्यूज होते रहते हैं हमेशा।
हाँ। नहीं नहीं, आप, आपका सवाल ठीक है, लेकिन क्या होता है कई बार कि मार्केट को एनालाइज करने का सबका अपना अपना नज़रिया होता है और यही वजह है कि मार्केट में तेज़ी और मंदी दोनों आती है। अगर एक ही व्यू रहेगा मार्केट में तो आपको एक ही डायरेक्शन दिखेगा। आ, दो डायरेक्शन आपको यहाँ पर बताए जाते हैं, हालांकि लेवल अलग अलग होते हैं, तो उस लेवल को आप फॉलो करिए। जो लेवल आपको दोनों एक्सपर्ट बताते हैं कि किस लेवल पे बाई करना है, किस पे Sell करना है, उस लेवल को भी आप ज़रूर देखें। और जहाँ तक आपका सवाल क्रूड के ऊपर है तो क्या कहेंगे अजय?
डेफिनेटली इनका सवाल काफ़ी अच्छा था। देखिए फंडामेंटल सब अलग अलग है। अगर ओवरऑल क्रूड की बात करें तो यूएस में हमने कंटिन्यू इन्वेंट्री बढ़ते हुए देखा। ओपेक के भी जो आउटपुट थे कंटिन्यू बढ़ रहे। कल इन्वेंट्री था, उसके बाद हमने देखा गैसोलीन के जो स्टॉक्स है उसमें बढ़ोतरी आई। तो ओवरऑल मुझे लगता है फंडामेंटल वीक है। बीच में जो जंप आ रहा है वो एक टेक्निकल बाउंस हम बोल सकते हैं। तो करंट भाव से भी मुझे लगता है कि अगर बेचा जाए तो नीचे में अट्ठाईस सौ साठ सत्तर का जो लेवल है वो डेफिनेटली आज के सेशन में दिखना चाहिए।
हम्म ठीक है। आ, प्रकाश हैं अगले कॉलर हमारे साथ नागपुर से, पूछिए Prakash।
Good evening sir.
Good evening, पूछिए।
सर ये चांदी में चांदी कब तक हो जाएगी?
चांदी की चांदी कब तक होगी? चांदी की कितनी चांदी आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं? चलिए, तो आप जानना चाह रहे हैं कुल मिला के ये कि क्या चांदी के दाम अभी यहाँ से बढ़ने वाले हैं। अगर लॉन्ग टर्म का व्यू देखें आस्था, तो लॉन्ग टर्म को लेकर के चांदी के ऊपर क्या आउटलुक है आपका?
लॉन्ग टर्म की बात करें तो दाम अभी यहाँ पे बहुत ज़्यादा बढ़ते हुए नज़र नहीं आ रहे हैं। एक रेंज बाउंड हमें यहाँ पे कारोबार देखने को मिलेगा। पैंतीस हज़ार से चालीस हज़ार का एक ब्रॉड रेंज है जिसमें चांदी हमें मूव करती हुई दिखेगी। आज की ट्रेड की बात करें तो थोड़ा बुलिशनेस इस काउंटर पे देखने को मिल सकती है, इसीलिए मैं बाइंग की सलाह दूंगी thirty seven thousand four hundred के टारगेट के लिए।
विनोद हैं बोकारो से और मेंथा पर इनका सवाल है, पूछिए विनोद।
हाँ सर नमस्कार, मैं मेंथा मैंने नौ सौ छत्तीस पे बिकवाली किया हूँ।
नमस्कार, पूछिए।
अजय सर से मैं ये जानना चाह रहा हूँ क्या करूँगा, मैं रुकूंगा या एग्जिट कर जाऊँ?
ओके, 936 के स्तर पर आपने मेंथा में बिकवाली की है, करीब साढ़े छह रुपए नीचे ये काउंटर बंद हुआ है। अजय केडिया, क्या इनको रुकना चाहिए अभी?
देखिए, मैं ज़्यादा बेरिश नहीं हूँ मेंथा में, नो डाउट इंट्राडे जो हमने पिछले दो दिन से देखा मार्केट में थोड़ी गिरावट जरूर है, जस्ट एक प्रॉफिट बुकिंग है। जो भी आप Sell कीजिए प्लीज स्टॉप लॉस लगा के चलिए। 956, अगर 956 का लेवल अगर मेंथा तोड़ देता है तो मुझे लगता है 980 990 ज़्यादा दूर नहीं है। टाइमिंग जब तक 956 नहीं तोड़ता है डेफिनेटली आप 10-12 रुपए के अंदर जॉबिंग कीजिए, बेचिए, नीचे में 920 25 में कवर कर लीजिए, बट 956 के ऊपर अगर जंप करता है तो 990 से पहले रुके नहीं प्राइजेस।
ठीक है, सोनू है आगरा से, पूछिए सोनू।
हाँ जी, मैं ये पूछना चाहता हूँ, अगर जैसे अभी कमोडिटी में ट्रेड करना चाहता हूँ इस मेटल में, तो मैं किस पे कौन सा कॉलिंग लगाऊँ, मतलब बेस मेटल में?
हाँ, अभी आप ट्रेड करना चाहते हैं, ठीक है। आस्था जैन, आपके हिसाब से अगर ट्रेड करना, कोई नया ट्रेड करना चाहे मार्केट में, चाहे एग्री हो चाहे नॉन एग्री हो, तो आप कहां पर सलाह देंगे ट्रेडिंग की?
अगर शॉर्ट टर्म और आज के दिन की बात करें तो डेफिनेटली एल्यूमिनियम में बाइंग कॉल देना चाहूँगी। एल्यूमिनियम में चाहे तो बाइंग किया जा सकता है 122 के स्तर पर, 120 के स्टॉप लॉस के साथ 125 से 126 के टारगेट के लिए।
ओके, आ, ममता, आ, मुमताज हैं लुधियाना से, पूछिए मुमताज।
हाँ जी, एक्चुअली सर मैंने ना लेड Buy की हुई है वन फोर्टी नाइन पे, तो मुझे बताइए कि ये अब अप जाएगी या डाउन आएगी?
लेड में आपने Buy किया है 149 के लेवल पर। अजय केडिया, फिलहाल 149.05 का लेवल देखने को मिल रहा है, क्या इनका ट्रेड अच्छा है, इनको रुकना चाहिए, आगे आप तेजी देख रहे हैं?
अगर देखा जाए तो पूरे बेस मेटल काउंटर एक मिला जुला एक गेंस देख रहे हैं आज के लिए। इनको 148 के स्टॉप लॉस से मेंटेन रखिए। 150 का एक अच्छा रेजिस्टेंट अगर ये ब्रीच हो जाता है तो आज की डेट में मुझे लगता है कि एक सौ इक्यावन तक का लेवल देखने मिल सकता है। जिस ढंग से चाइना में व्हीकल सेल्स के डेटा अच्छे आए हैं, उसके बाद हमने काउंटर में काफ़ी ज़्यादा एक्टिविटी देखी है।
हम्म,
टाइमिंग इनको Hold करना चाहिए। 150 के ब्रेक पे 151 तक ये देख के निकल सकते हैं।
ओके, तो 151 तक आप कह रहे हैं कि इनको वेट करना चाहिए और ये लेवल इनको देखने को आ, मिल सकता है। आ, आगे बढ़ते हैं, कुछ और काउंटर की बात करते हैं जहां पर आपके लिए कमाई के मौके आ, हो सकते हैं, ना सिर्फ इंट्राडे में बल्कि शॉर्ट टू मीडियम टर्म में भी। आस्था जैन, एग्री मार्केट को अगर देखें तो एग्री में आपको आ, मेंथा ऑयल कैसा दिख रहा है? जो बात यहाँ पर अजय ने अभी कही, क्या क्या आप एग्री करती हैं अजय से? और आप, आपका अपना आउटलुक क्या है मेंथा के ऊपर?
जी बिल्कुल, मेंथा की बात करें, ऑल्दो आज हमने वीकनेस देखी इस काउंटर में 940 के आसपास ये कमोडिटी ट्रेड कर रही है, बट इसमें जो भी बाइंग किए हुए हैं और जो बने हुए हैं उन्हें मैं 910 का एक स्टॉप लॉस रिकमेंड करूंगी। 910 के स्टॉप लॉस के साथ इसमें बाइंग किया जा सकता है। गोइंग फॉरवर्ड इसमें 990 तक के टारगेट्स हमें देखने को मिलेंगे।
ओके, अगले कॉलर हमारे साथ विनोद हैं भुज से, पूछिए विनोद।
हाँ हाँ।
जी।
हाँ तो भुज, मैं भुज से बोल रहा हूँ, मेरे पास पाँच सौ गाड़ी कैस्टर सीड है तो क्या करना?
ओके, आपके पास कैस्टर कैस्टर का बड़ा स्टॉक है। अजय केडिया, क्या सलाह है इनके लिए इनके लिए आपकी, क्योंकि अभी कैस्टर में कुछ तेजी आई है, क्या इनको रुकना चाहिए, आगे दाम और बढ़ने वाले हैं?
मुझे डेफिनेटली उनको रुकना चाहिए, हाजिर में भी है और हमने देखा है पूरे साल में जब से लॉन्च हुआ है मोमेंटम काफ़ी पॉजिटिव था, बीच में जरूर हमने एक फॉल जरूर देखा, बट ओवरऑल फंडामेंटल अभी भी बुलिश है, Hold करके रखिए, ऊपर में वापस 4800, 4700 तक के भी लेवल जल्द देखने मिल सकते हैं।
ओके, ठीक है। 4480 पर बाइंग की सलाह है 4580 के टारगेट के लिए, और 4450 का स्टॉप लॉस आप यहाँ पर लगाकर ट्रेड कर सकते हैं। तो कैस्टर में बाइंग की सलाह यहाँ पर दी जा रही है अजय केडिया की तरफ से, इस पर आप नज़र रखिए। और आस्था जैन, आपका व्यू करेंसी मार्केट को लेकर क्या है? क्योंकि Share Market काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रहा है, आज बाजार ने बत्तीस हज़ार की रिकॉर्ड ऊंचाई को पार किया है। कल के कारोबार के लिए रुपए के ऊपर क्या आउटलुक है आपका?
रुपए की बात करें तो जिस तरह से डॉलर में एक वीकनेस हमें देखने को मिली है जेनेट येलेन के जिस तरह से स्टेटमेंट के बाद, तो उसकी वजह से रुपए में और मजबूती हमें गोइंग फॉरवर्ड देखने को मिल सकती है। चौंसठ तक के भी लेवल हमें यूएसडी आईएनआर में देखने को मिल सकते हैं, इसीलिए मैं यूएसडी आईएनआर में सेलिंग की सलाह देना चाहूँगी।
ठीक है, ओके, चलिए अब और अब वक्त है रैपिड फायर राउंड का। अजय केडिया, आपकी पहली रैपिड फायर कॉल क्या होगी?
मुझे मुझे लगता है कि एनर्जी काउंटर में से क्रूड मंदा लग रहा है, 2930 पे बेच के चलिए, 2860 तक के लेवल क्रूड में देखे जा सकते हैं।
आपकी कॉल आस्था जैन?
कॉपर में बाइंग की सलाह रहेगी 388 के टारगेट के लिए।
आपकी आखिरी कॉल अजय केडिया?
मुझे मुझे लगता है कि अगर सोने चांदी की बात करें तो चांदी में मुझे आज गिरावट का रुख लग रहा है, थर्टी सेवन थाउजेंड के ऊपर सस्टेन नहीं कर पा रहे, वहां पे बेच के चलिए, नीचे में छत्तीस छह सौ तक के लेवल चांदी में देखने मिल सकते हैं।
ओके, बहुत बहुत शुक्रिया आप अजय केडिया आपका और आस्था जैन आपका भी हमसे जुड़ने के लिए और बताने के लिए कि आज Commodity market में कहां पर कमाई के मौके होने वाले हैं।